तो आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की जो ये वीडियो है टेंथ है और कुछ टाइम से वीडियोस में गैप आया है, वोकेबलरी के जो भी वीडियो आ रही हैं दो दो दिन का गैप आ गया है क्योंकि टाइम ही नहीं बन पा रहा था कि कैसे क्या करना है। तो अब मैंने टाइम जो है इसके लिए अलग से निकाल लिया है और अब डेली की वीडियो आएंगी, ये मैं कोशिश करूंगा, बट वादा कर दूं तो पता नहीं क्या हो जाए, बट कोशिश करेंगे कि डेली की एक वीडियो आए क्योंकि इसके लिए एक अलग से टाइम निकाल लिया है। तो बिना किसी देरी के आज के जो पांच वर्ड है हम स्टार्ट करते हैं। ओके, जो पहला वर्ड है, पहला वर्ड है डर्थ। डर्थ इसका मतलब होता है कमी, और इस डर्थ वर्ड को हम याद करेंगे, इस डर्थ वर्ड को हम याद करेंगे डेथ। और डेथ का क्या मतलब होता है? डेथ का मतलब होता है मृत्यु। ओके, और इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझें तो एग्जाम्पल में हमने ऐसे किया, डेथ दर में, डेथ दर में अब, डेथ दर में अब कमी आ रही है। ओके, यहां पर आप देखें तो की भी आ गई और यहां पर कमी जो इसका मीनिंग है वो भी आ गया। तो दोनों ही चीजें आप एक एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हैं। तो ये हो गया आपके सामने पहला वर्ड कंप्लीट। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं, डिस्पैरेज। जो जो अगला वर्ड है वो है डिश, डिश पैरेज, डिस्पैरेज। ओके, जिसका मतलब होता है नीचा दिखाना, और इस डिस्पैरेज को हम करेंगे की जो होगी हमारे सामने, ओके एक मिनट, गलत लिख दिया मैंने, हाँ, की जो होगी हमारे सामने इसकी होगी डिश, डिश है, डिश पर आज, डिश पर आज। शायद आपको मेरी हैंडराइटिंग समझ ना आए, फिर भी मैं बोल रहा हूँ ये डिश लिखा हुआ है। एक काम करता हूँ मैं इसको फिर से लिख देता हूँ, क्या बड़ी अजीब सी मैंने लिख दी, मुझे ये डिश नहीं लग रहा था। ओके अब लगेगा, हाँ, डिश, डिश पर आज, क्लियर। जो की रहेगी इसकी डिश पर आज, डिश पर है जिसका मतलब होता है नीचा दिखाना। और आज आ, इसको एग्जाम्पल के थ्रू करते हैं, डिश, डिश पर आज के, डिश पर आज के प्रोग्राम, आज के प्रोग्राम हमारे समाज को, हमारे समाज को, हमारे समाज को नीचा दिखा रहे हैं, नीचा दिखा रहे हैं। ओके, ऐसे समझ सकेंगे हम इसको। डिश पर आज, डिश पर आज तो ये आगे आपके सामने की, और नीचा दिखाना यहाँ पर, नीचा दिखाना ये आगे आपके सामने इसका मीनिंग। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू दोनों ही चीजें आ जाती हैं। डिस्पैरेज जिसका मतलब होता है नीचा दिखाना, और जिसको हमने याद किया डिश पर आज। ओके, नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं, सेकंड वर्ड हो गया। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं, जिस जो स्क्वालिड, जिसका मीनिंग होता है गंदगी। ओके, हम इसको याद करेंगे स्क्वा, स्क्वा, एक मिनट, इसकी थोड़ा ज़्यादा ही खराब हो गया, एक मिनट। ओके, स्क्वालिड, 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 ओके, जिसका मतलब होता है गंदी, और स्क्वालिड को हम याद करेंगे सूखी लीद से। ओके, आपने, आपको लीद का तो मतलब पता ही होगा, जो नहीं पता है तो फिर भी गूगल कर लेना, पता चल जाएगा। सूखी लीद, जो सूखी लीद होती है, घोड़े की लीद, लोधे, घोड़े की जो होती है ना वेस्ट, उसको लीद कहते हैं। तो घोड़े, घोड़े की सूखी लीद, सूखी लीद गंदी है, सूखी लीद गंदी है। ओके, सूखी लीद यहाँ पर आ गई और उसका मीनिंग भी यहाँ पर आ गया। ओके, स्क्वालिड जिसका मतलब होता है गंदी, और इसको हमने याद किया सूखी लीद से। ओके, थर्ड वर्ड हमारा खत्म होता है। जो फोर्थ वर्ड है हम उसकी तरफ चलते हैं। फोर्थ वर्ड है वो है हगार्ड। हगार्ड जिसका मतलब होता है थका हुआ, कमजोर, और इस हगार्ड को हम याद करेंगे गार्ड से। देखो गार्ड अगर सारा दिन काम करता है तो क्या हो जाता है, थक जाता है। सारा दिन काम करके वो थक जाता है, या फिर कहीं सारा दिन खड़े खड़े रहकर वो थक जाता है। तो इसका जो हमने की जो, जो की से जो बना है हमारा गार्ड, इसी से हम इसका एग्जाम्पल तैयार करते हैं। गार्ड सारा दिन, गार्ड सारा दिन खड़े खड़े, गार्ड सारा दिन खड़े खड़े थक गया, गार्ड सारा दिन खड़े खड़े थक गया। तो गार्ड यहाँ पर इसका की भी आ गई और थक जाना या थका हुआ यहाँ पर इसका मीनिंग भी आ गया। ओके, फोर्थ जो वर्ड होता है वो भी हमारा कंप्लीट होता है। जो इस वीडियो का लास्ट वर्ड है हम उसको देख लेते हैं। यह है होलो। होलो, ओके, इसका मतलब होता है खोखली, और होलो को हम याद करेंगे होल से। होल से जो जिसका मतलब क्या होता है, सुराख। सुराख नहीं होता, जिसका मतलब होता है सुराख। अगर आप एक दीवार के अंदर सुराख कर दोगे तो क्या होगा, बहुत सारे अगर सुराख कर दोगे तो वो दीवार क्या हो जाएगी, खोखली हो जाएगी। तो हमने इसको एग्जाम्पल के थ्रू किया, होल करने से, होल करने से दीवार, होल करने से दीवार खोखली, होल करने से दीवार, एक मिनट ये लास्ट में हो जाते हैं, होल करने से दीवार खोखली हो जाती है, हो जाती है। क्लियर? तो होल यहाँ पर आ गया और खोखली इसका मीनिंग भी यहाँ पर आ गया। ओके, एग्जाम्पल के थ्रू हमने इन दोनों चीज़ों को एक ही एग्जाम्पल में कर लिया और इन दोनों चीज़ों को हमने समझ भी लिया। एक बार तुरंत इनकी रिवीजन कर लेते हैं। डर्थ जिसका मतलब होता है कमी, और हमने इसको याद किया डेथ से, मृत्यु दर, यानी डेथ दर में अब कमी आ रही है। डिस्पैरेज, डिस्पैरेज का मतलब होता है नीचा दिखाना, डिस्पैरेज का हमने किया डिश पर आज, डिश पर जैसे डिश केबल होते हैं ना, जो केबल डिश पर आज जो प्रोग्राम है हमारे समाज को नीचा दिखा रहे हैं, तो उससे कर लिया। स्क्वालिड, स्क्वालिड का मतलब होता है गंदी, और स्क्वालिड को हमने क्या सूखी लीद से, घोड़े की सूखी लीद गंदी होती है, इससे हमने ये वर्ड याद किया। हगार्ड जिसका मतलब होता है थका हुआ, कमजोर, और हमने इसको किया गार्ड से, गार्ड सारा दिन खड़े रह रहकर थक गया। अगला जो वर्ड हमने किया होलो, जिसका मतलब होता है खोखली, और होल का इसको हमने याद किया होल से, होल करने से दीवार क्या हो जाती है, खोखली हो जाती है। I hope so आप लोगों को ये पांचों वर्ड समझ आ गए होंगे, और आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को, और अगली ही वीडियो में हम मिलेंगे अगले पांच शब्दों के साथ। Thank you for watching this video.